हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम बनाएंगे पैंट कट प्लाजो और बहुत ही सिंपल तरीके से मैं आपको ये पैंट कट प्लाजो सिलना सिखाऊंगी। इसमें कोई भी प्लेट्स वगैरह हम नहीं डालेंगे, ना ही तो इसमें कोई जो पीछे इलास्टिक डलती है और आगे जो बेल्ट लगती है इसका कोई झंझट करने वाले हैं। तो चलिए जल्दी से जो है पैंट कट प्लाजो को कट करते हैं। ये मैंने कपड़ा लिया है, बड़े अर्ज़ का कपड़ा है, तो ये सिर्फ मैंने एक मीटर कपड़ा लिया है। आपके पास अगर बड़े अर्ज़ का कपड़ा नहीं है तो आपको फिर ये दो मीटर कपड़ा लेना होगा। सबसे पहले कपड़े को मैंने देखिए इस तरह से ये डबल फोल्ड किया है। ये देखिए एक तय है, ये दूसरी तय है। तो ऐसे करके मैंने कपड़े को पहले रख लिया है। ऊपर से दो इंच का हम पहले इसमें इलास्टिक के लिए ले लेंगे। तो ये दो इंच में मैं ये इस तरह से मार्किंग कर रही हूँ। ये देखिए सीधी मैंने लाइन ड्रॉ कर ली। अब हम जो है लंबाई लेंगे, तो लंबाई जितनी आपकी फुल लेंथ है उतनी लेनी है आपको, और नीचे को जो है दो इंच जो है हमें मूरी के लिए फोल्ड करने के लिए लेना है। तो इस तरह से मैंने देखिए इसकी लंबाई ले ली। आप अपनी लंबाई के अकॉर्डिंग जो है ऐसे ले सकते हैं, ठीक है। ऊपर दो इंच जो है मैंने इलास्टिक के लिए अलग से लिया है, दो इंच मूरी के लिए लिया है। बाकी जितनी आपकी टोटल लंबाई है आप वो ले लीजिएगा। अब हमें यहाँ पे लेनी है हिप, तो जितनी आपकी हिप है उसका फोर्थ पार्ट लेते हैं। तो थर्टी सिक्स जो है मेरी यहाँ पे हिप है, तो नौ इंच मैं रख रही हूँ और दो इंच जो है इसमें हमने मार्जिन देना है। तो इस तरह से मैंने ये टोटल जो है ग्यारह इंच रखा है। और अब हमें आसन लेना है। तो देखिए यहाँ से मैं आसन ले रही हूँ नीचे को चौदह इंच का, तो चौदह इंच में मैं मार्किंग कर रही हूँ। इस तरह से आगे को हमने मार्किंग बढ़ा लेनी है और सीधी लाइन यहाँ पे ड्रॉ कर लेंगे। अब यहाँ पे ढाई इंच हम लूजिंग देंगे। ये देखिए ढाई इंच जो है इस तरह से आसन की गुलाई के लिए देंगे और इस तरह से आसन की गुलाई ले लेंगे। अब हमें मूरी लेनी है, तो मूरी के लिए देखिए यहाँ से हम इंची टेप रखेंगे इधर तक, और जो हमारा हाफ आएगा देखिए यहाँ पे जितना हमारा हाफ आता है उतना हमने नाप लेना है। ये मार्किंग इस साइड को भी मैंने कर ली। अब यहाँ से यहाँ तक हम देखेंगे हमारा जितना भी आ रहा है तो इतना इस तरह से हम मार्किंग कर लेंगे। ये देखिए तो ये हमारा हाफ फिर आ गया। अब यहाँ से मूरी रखेंगे, तो जो बीच वाला हमने मार्किंग की इससे देखिए चार इंच आठ इंच की मैं यहाँ पे मूरी रख रही हूँ। चार इंच मैंने इस साइड को ले लिया और चार इंच मैंने इस साइड को ले लिया। तो इस तरह से हमने मूरी इसमें निकालनी है। अब इस वाली मार्किंग से यहाँ तक हमें मिलाना है, या आपके पास जो स्केल होता है शेप देने वाला आप वो भी रख सकते हो। तो इस तरह से देखिए ऐसे हमने ये निशान लगा लिया। अब दूसरे साइड से भी देखिए यहाँ से यहाँ तक हमें गोलाई में निशान लगाने हैं। या आपके पास स्केल होए तो आप उससे भी ये वाला मार्किंग कर सकते हैं। देखिए इस तरह से हमने ये मार्किंग कर ली। अब हमने जो ये मार्किंग करी है इसको हम कट कर लेंगे। दूसरा वाला जो है हमें दो इंच एक्स्ट्रा करके लेना है, तो वो मैं अभी आपको इसको पहले कट कर लेती हूँ फिर आपको दिखाती हूँ। देखिए ये हमने कट कर लिया, यहाँ से भी कट कर लेंगे।
अब देखिए जो कपड़ा हमने रखा था बचा हुआ उसको रख के ये जो हमने फ्रंट पार्ट काटा है इसको हमने ऊपर से रख लिया। अब इधर से हमें दो इंच बढ़ाना है, आसन वाली साइड से ही बढ़ाना है, दूसरी वाली साइड से हमें नहीं बढ़ाना है। दो इंच इस तरह से हर जगह से देखिए आसन वाली साइड से हमें दो दो इंच का इस तरह से मार्किंग करते रहना है। इधर से हम नहीं बढ़ाएंगे, इधर से हम वहाँ से देखिए इस तरह से उधर को हम मिला लेंगे। तो ये देखिए यहाँ आसन से भी दो इंच में यहाँ से भी बढ़ा रही हूँ, इस तरह से गोलाई हम दे लेंगे। इसी साइड से हमें ये दो इंच लेना है, अंदर वाली साइड जो मेरी वाली साइड का है यहाँ से नहीं लेंगे, यहाँ से सेम ऐसे ही हम इसको कट कर लेंगे। ये देखिए मैंने सेम ऐसे ही मार्किंग कर ली, इसको सेम ऐसे ही हम कट कर लेंगे, यहाँ से नहीं बढ़ाएंगे। यहाँ से भी देखिए इसको अब जो एक्स्ट्रा कपड़ा है वो कट कर लेंगे। तो पैंट कट प्लाजो की हमारी अब कटिंग हो चुकी है। अब इसको स्टिच करते हैं। सबसे पहले आसन को हम स्टिच करेंगे। ये देखिए यहाँ से ये वाला आसन को भी स्टिच कर लेंगे और इसको भी हम पहले स्टिच कर लेंगे। तो इनमें मैं पहले अब सिलाइयाँ लगा लेती हूँ। तो देखिए इनके आसन हमने स्टिच कर लिए हैं। ये हमारा बैक पार्ट है और ये फ्रंट पार्ट है। इनको इस तरह से मिला के यहाँ पे हम सिलाई लगा लेंगे। यहाँ पे आप पॉकेट भी लगा सकते हो, तो पॉकेट मैं बाद में किसी वीडियो में दिखाऊंगी। तो यहाँ पे देखिए ऐसे हम पहले इनमें सिलाइयाँ लगा लेंगे। सिलाइयाँ देखिए मैंने लगा ली है। इसमें मैंने यहाँ पे पॉकेट भी बनाई है और मूरी जो है यहाँ पे हल्का सा हम कट लेंगे। ये देखिए इस तरह से। तो इसमें सिंपल जब हम ये सिलाई जब दे रहे होंगे ना तो थोड़ा सा छोड़ देंगे। ये देखिए छोड़ देंगे थोड़ा सा और इसको फिर इस तरह से पहले सिलाई लगा लेंगे और फिर यहाँ से ऐसे सिलाई लगा लेंगे और इसको इस तरह से कट हम बना लेंगे, या आप सिंपल भी इसको रख सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पे ये कट बनाया है। यहाँ पे बाद में बटन लगाएंगे और यहाँ से भी देखिए इसको अब हम बंद कर लेंगे। तो देखिए इसमें मैंने सिलाई अब लगा ली है। अब सिंपल इसमें इलास्टिक का काम हमारा बचा है तो इलास्टिक लगा लेंगे। इलास्टिक जितनी आपकी कमर है उसमें से आपको चार इंच कम कर रखना है इलास्टिक। तो यहाँ पे अब हम इलास्टिक लगा लेंगे। तो ये देखिए इलास्टिक भी मैंने लगा ली है, सिंपल पूरे में हमने इलास्टिक लगाई है। अब यहाँ पे ये बटन लगा लेंगे और बहुत ही सिंपल है इस प्लाजो को स्टिच करना। जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में पहन के भी दिखाया, एकदम से कंफर्टेबल है। बस हमें बैक पार्ट को थोड़ा सा ऊपर को बढ़ा ताकि हमारी पैंट प्लाजो जो है ना थोड़ा सा खींचे ना, उठी उठी ना आए, तो उससे शेप अच्छी आती है। तो अब मैं इसमें पहले बटन लगा लेती हूँ। और ये देखिए फ्रेंड्स बटन भी अब हमने यहाँ पे लगा लिए हैं।
और बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने आपको ये पैंट प्लाजो देखिए सिलना सिखाई है। और अगर आपको मेरी ये पैंट प्लाजो की वीडियो हेल्पफुल लगी होगी तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल में नए होंगे तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। लास्ट तक वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।